आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे हिस्ट्री से संबंधित महत्पूर्ण MCQ के बारे में जो की UPSC, UPPCS के एक्जाम्स में पूछे जा चुके हैं तो ये प्रशन आपके UPSC और UPPCS के एक्जाम्स में दोराय जा सकते हैं तो questions बहुत ही important है जो लोग continue video class कर रहे हैं हिस्ट्री के कल तक हमने 61 से 70 number questions तक हिस्ट्री के अंसर जाने थे और आज की इस वीडियो में हम 71 से लेके 80 number questions के अंसर जानेंगे तो चलिए वीडियो के शुरुआत करते हैं उससे पहले चैनल पर आप नहीं आया हैं और सब्सक्राइब नहीं किया कर लिजी वीडियो को लाइक करिए अपने दोस्तों वीडियो को शेयर करिए तो चलिए शुरुआत करते हैं वीडियो की आंसर जाने की कोशिश करते हैं इस्थापित सिंधु घाटी सभ्यता जिन नदियों के तड़ पर बसी थी वे थी सिंधु चेनाप जेलम कंगा नीचे दिये गए कूट में से सही उत्तर का चैन कीजिए तो यहां पर आपका बी आपसन सही होगा एक दो और तीन मतलब सिंधु चेनाप और जेलम इन नदियों के तड़ पर जो है सिंधु घाटी सभ्यता बसी थी तो यहां पर आपका बी आपसन बिल्कुल सही होगा सिंधु घाटी के लोग विश्वास करते थे तो किस पर विश्वास करते थे मात्र सक्ती में सिंधु घाटी के लोग पूजा करते थे तो किसकी पूजा करते थे भई? तो यहां पर आपका एपसन सही होगा पशु पती की पूजा करते थे मोहन जोदडो एवं हडपा की पूरा तात्वी खुदाई के प्रभारी थे तो कौन प्रभारी थे? यहां पर भी आपसन सही होगा सर जौन मार्शल सिंदू घाती सभ्यता को खोज निकालने में जिन दो भारतियों का नाम जुड़ा है वे हैं तो यहां पर आपका एपसन सही होगा राखालदास बनरजी और दयाराम साहिनी एपसन सही होगा नेक्ट क्वेस्चन निम्न लिखित में से कौन सुमेलित नहीं है यह ढूणना है आपको तो यहां पर आपका डी आपसन सही होगा धौला वीरा वीके थापड ठीक है और सब सुमेलित हैं हरपा, दयाराम साहिनी, लोधल, एशार राव, सुरकोड़ा, जेपी, जोशी और धौला वीरा वीके थापड से समेलित नहीं है यहां पर ठीक हैं तो यहां पर आपका डी आपसन सही होगा धौला वीरा वीके थापड यह सुमेलित नहीं है और बाकी सुमेलित है ठीक है नेस्ट क्वेश्चन हरपा का उत्खनन करने वाला प्रत्थम पुरा तत्विद जो इसके महत्व को नहीं समझ पाया था तो यहां पर आपका कौन सा आपसन सही होगा यह आपसन सही होगा एक निंगम नेस्ट क्वेश्चन निमली खित में से कौन हरपा और मोहन जोदरों के उत्खनन से संबंधित नहीं थे यहां पर आपका डी आपसन सही होगा वी ए स्मित नेस्ट क्वेश्चन सिंधू सभ्यता की विक्षित अवस्था में निमली खित में से किस इस्थल चे घरों में कुमों के उशेश मिले है तो यहां पर डी आपसन सही होगा आपका मोहन जोदरों नेस्ट क्वेश्चन मोहन जोदरों अमनी खित में से कहां पर इस्थित है तो यहां पर आपका सी आपसन सही होगा पाकिस्तान के सिंध प्रांत में तो आज के लिए बस इतना ही चैनल पर नए आए हैं अभी तक सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो कर लीजिए वीडियो को लाइक करिए और अपने दोस्तों पिछ वीडियो को शेर करिए तो इन कोईशन्स को आप अच्छे से तयार कर लीजिए अब हम आपसे नेक्ट वीडिय धन्यवाद